नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। भारत की विदेश नीति का दुनिया में डंका बज रहा है। रूस यूक्रेन संकट पर अमेरिका को भी करारा जवाब भारत ने दे दिया है। दरअसल टू प्लस टू वार्ता के लिए अमेरिका दौरे पर गए भारतीय विदेश मंत्री S Jaishankar की इस समय खूब चर्चा हो रही है। उनकी चर्चा की वजह मानवाधिकार के मुद्दे और रूस से भारत के तेल खरीदने पर दिया गया एक बयान है। इन दोनों मसलों पर जिस तरह से Jaishankar ने बेबाकी से बयान दिया वो काबिले तारीफ है। भारत के विदेश मंत्री ने साफ शब्दों में कहा, यूरोप जितना एक दिन में तेल रूस से खरीदता है उतना भारत एक महीने में खरीदता है। अमेरिका को आईना दिखाते हुए दो टूक कहा कि वो अमेरिका में भारतीय मूल के लोगों के मानवाधिकार हनन को लेकर चिंतित है। तो पीएम मोदी के बाइडन के दो टूक पर उठ रहे सवाल को लेकर ही आज चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
इन दिनों भारत की विदेश नीति की चर्चा पूरे देश भर में हो रही है। Jaishankar ने जिस तरह से अमेरिका को दो टूक में सीधे शब्दों में कह दिया, उसकी जरूरत क्यों पड़ी?
देखिए, बिल्कुल ही ज़रूरत थी और मैं तो देख रहा था पाकिस्तान के टेलीविज़न के ऊपर इसकी चर्चा काफ़ी हो रही थी। जो इमरान खान ने कहा था कि किसी की हिम्मत है कि हिंदुस्तान को कोई आदेश देकर के देखे, हिंदुस्तान को ये कहे कि ये करके दिखाओ या कोई आदेश दे दे, पूरी दुनिया डरती है। तो इमरान खान अपनी कमजोरी को छिपाने के लिए हिंदुस्तान का सहारा लिया, लेकिन विदेश मंत्री ने तो उसको प्रूव कर दिया। जिस हिसाब से जो कह सकते कि लताड़ लगाना, जैसे फुल टॉस गेंद आए और उड़ा के मारा छक्का, लो जाओ अमेरिका हो गए तुम अपने घर में, बकवास किसी की नहीं चलेगी। और ये प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा पिछले सात आठ साल में जो कमाई हुई ताकत है इंटरनेशनल फोरा के ऊपर, उसका ये एक प्रतिबिंब है। This is the reflection of the kind of policy PM Modi is following. अब हुआ क्या? हुआ ये कि जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस था, तो उसमें उन्होंने कह दिया विदेश मंत्री ने कि हम हिंदुस्तान में जो human rights का जो स्थिति खराब हो रही है उस पे हमारी नज़र है। भाई तुम कौन थानेदार, हमारी नज़र है, नज़र रख के क्या कर लोगे?
मैं आऊंगा इसने क्यों ये बयान दिया,
जी।
क्योंकि जब तक आप अमेरिकन पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, उसके सिस्टम को आप समझेंगे नहीं, तो ये जो अमेरिका और वहां के जो पत्रकार जो मूर्खता करते हैं हिंदुस्तान के बारे में, वो गलती आपसे भी हो जाएगी। सरकार किसकी है? डेमोक्रेटिक पार्टी की है। उन्होंने क्या कह दिया? उन्होंने कह दिया कि भाई we are looking at, we are concern
हम्म।
कि हिंदुस्तान में किस तरह से। अब Jaishankar साहब से पूछा गया
जी।
तो उन्होंने कहा हम भी रखते हैं नज़र आपके, आपके यहाँ भी जो ब्लैक लाइव्स मैटर होता है, जो रेशियल किलिंग होती है, अभी हाल में दो सिख के ऊपर हमला हुआ, तो human rights के जो रिकॉर्ड्स जो हैं अमेरिका के, हिंदुस्तान से भी ख़राब हैं। दूसरी चीज़ जो आपने बताई कि उसको ओपन एंडेड रखा कि रूस से हिंदुस्तान क्यों एस फोर हंड्रेड ले रहा है। हमने कहा हम लेंगे, प्रतिबंध है ठीक है, पेट्रोल हम लेंगे, क्यों नहीं लेंगे?
जी।
हिंदुस्तान की नीति क्या हो यह अमेरिका तय थोड़ी करेगा। और यह आदत खराब रही है पहले से।
हम्म।
हिंदुस्तान में जिस जिस तरह की सरकारें आई हैं, जिस जिस कलर की, जाके सीधे घुटने टेक देते थे, अब वो भारत नहीं है, अब वो भारत है ही नहीं।
हम्म। जी।
हम एस फोर हंड्रेड लेंगे और अमेरिका कुछ कर भी नहीं पाएगा।
हम्म।
और अमेरिका की तरफ से क्यों ऑब्जेक्शन है वो भी समझ लीजिए। वहां एक कानून है कि अमेरिका के दुश्मन मुल्क से कोई बहुत ही इस तरह के खतरनाक हथियार का डीलिंग करता है तो उस देश के ऊपर कुछ प्रतिबंध लग जाएंगे। तो शिवशंकर साहब ने कहा कि भाई हमको we are not worried about bans, हमारे ऊपर रिस्ट्रिक्शन जो लगाना लगाइए, उससे कोई हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हमको जो करना होगा हम करेंगे, हम लेंगे पेट्रोल, हम लेंगे। लेकिन मसला human rights का है कि ये जो बीमारी है वो यहीं से शुरू होता है। हिंदुस्तान, ये जो लेफ्ट लिबरल कबाल है हिंदुस्तान के अंदर में, देश को बदनाम करने के लिए जो आर्टिकल लिखते हैं पांच सौ डॉलर के ऊपर, इन लोगों ने ये ठेका ले रखा है कि हिंदुस्तान को बदनाम करना है human rights के नाम पे, तो माइनॉरिटी के नाम पे, तो हिजाब के नाम पे, हर चीज में, कि जैसे मुसलमानों के ऊपर बहुत बड़ा अत्याचार हो रहा है हिंदुस्तान के अंदर।
तो वहां पे क्या है, डेमोक्रेटिक पार्टी की सरकार है।
जी।
और डेमोक्रेटिक पार्टी के अंदर जो कुछ इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे बहुत सारे वो लेफ्टिस्ट लोगों का है, वो बेसिकली थोड़ा सा वामपंथी विचारधारा।
हम्म।
और मैं एक बात आप और बता दूं, अमेरिका में एक लॉबिंग सिस्टम है। हिंदुस्तान में वो बैन है, लेकिन अमेरिका में वो लॉबिंग सिस्टम है। वो क्या है कि वहां अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन है, एजेंसी है, आप वहां के सांसदों को पैसे देके खरीद सकते हो, वो आपकी बातों को कांग्रेस में उठाएंगे, वहां के पार्लियामेंट में उठाएंगे, पैसे लेकर के।
जी।
लॉबिस्ट होते हैं, बहुत सारे मुल्क जो है वो खर्च करते हैं, उनकी जेबें भरते हैं, और वो लीगल है। हिंदुस्तान में दलाली में चले जाएंगे ये अंदर जेल में कि पैसे लेके कोई सवाल पूछ ले तो, लेकिन अमेरिका में क्या है, वो लीगल है। अब ये जो पूरा जो स्ट्रक्चर है डेमोक्रेटिक पार्टी का, वहां की सरकार है, तो पार्टी स्ट्रक्चर के अंदर अब जैसे बीजेपी की सरकार है तो बीजेपी में विश्व हिंदू परिषद का भी एक प्रेशर ग्रुप होता है, यहाँ पे विद्यार्थी परिषद भी है, उसका अपना एक स्ट्रक्चर है।
जी।
कांग्रेस पार्टी की सरकार होती है तो आप देखिए कैसे मुस्लिम लॉ बोर्ड का एक दखल होता है, ये देवबंद वालों का एक दखल होता है, लेफ्टिस्टों का एक दखल होता है। सोनिया गांधी ने जो बना लिया था अपना एक नेशनल एडवाइजरी काउंसिल, तमाम तरह के लेफ्टिस्ट, अल्ट्रा लेफ्टिस्ट, नक्सलियों, वामपंथियों, उसको आपने जगह दे दी। तो वो होता है कि जब आप एक स्ट्रक्चर बनाते हैं तो उस स्ट्रक्चर में कौन सा कहाँ कहाँ उसका एक प्रेशर ग्रुप अंदर काम करता है। तो डेमोक्रेटिक पार्टी के अंदर बहुत सारे माइनॉरिटी एडवाइजरी ग्रुप्स हैं, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और वो अपना रिपोर्ट वगैरह देते रहते हैं। वो रिपोर्ट किस हिसाब से देते हैं, उन ऑर्गेनाइजेशंस में कौन-कौन है, तो, तो डिटेल तो मैं नहीं दूंगा, लेकिन अगर आपको उस पर यह करना है जो मैंने किया, उसमें हिंदुस्तान के ऊपर लिखने वाले हिंदुस्तानी, ये जेएनयू के प्रोफेसर, जेएनयू से पढ़े लिखे लोग, यहां वामपंथियों का एजेंडा चलाने वाले, ये जो अलगाववादी कश्मीर में थे, कल तक जो लोग कहते थे कि ये तो फ्रीडम फाइटर हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, ये सारे नक्सली जो जेल के अंदर गए, गौतम नौलखा और पता नहीं कौन-कौन, उन सबको महान बताने वाला जो लॉबी है, वही लॉबी वहां पे भी इन सब ऑर्गेनाइजेशन में घुसा हुआ है।
जी।
तो ये लोग आर्टिकल लिखते हैं, उसके आधार पे ये सब ये भी होता है, और चाइना इनको माल भी देता है।
हम्म।
कि भाई आप अमेरिका में इनको प्रॉब्लम क्रिएट करो ताकि India का इमेज खराब हो। ये इमेज खराब होने का जो बेसिक जो बैकग्राउंड उसका यही है कि चीन से लोग परेशान हो रहे हैं, कंपनियां वहां छोड़ के जा रही हैं, तो वो कहीं हिंदुस्तान ना आ जाएं कि हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी है। ये जो इतना बवाल मच रहा है देश के अंदर में, वो क्यों? बिना मुद्रा के तो होता नहीं कुछ।
जी।
कौन फंड करता है, क्यों फंड करता है? चाहे वो शाहीन बाग हो, चाहे वो किसान आंदोलन हो, पूरी दुनिया में किसान आंदोलन खाली बन के ये सिखों के खिलाफ चल रहा है, यहां लड़ाई लड़ रहे हैं कुछ और के लिए, और पूरी दुनिया में जो हल्ला कि भाई वहां पे जो है माइनॉरिटीज के जो है साथ जो है बड़ा, वो क्यों? ताकि जब बड़ी बड़ी कंपनियां की बोर्ड जब बैठती हो कि भाई वहां पे क्या है, लॉ एंड ऑर्डर किस तरह का सिचुएशन है, क्या है नहीं है, पीसफुल है, हम पैसा लगा दें, कल वहां बवाल में फंस जाए। अफगानिस्तान में तो कोई इन्वेस्ट करता नहीं, कोई कंपनी वाले आएंगे नहीं। तो हिंदुस्तान की इमेज को खराब करने के लिए पूरी लॉबी ये काम करती है। और ये डेमोक्रेटिक पार्टी जिसकी सरकार बनी हुई है, उसमें उसके स्ट्रक्चर में ये लोग समाहित हैं।
जी।
अब जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं, एक सप्ताह पहले कांग्रेस वुमन एल्हान उमर, नाम से मालूम चल गया आपको, एल्हान उमर,
जी।
उन्होंने कह दिया, उन्होंने बाकायदा कांग्रेसनल हियरिंग में कहा, how much does Modi administration have to criminalise the act of being Muslim in India for us to say something? What will it take us to outwardly criticize the action that Modi administration is taking against its Muslim minorities? खेलने लग गए मुस्लिम मुस्लिम कार्ड।
जी।
मैंने आप मैंने उनको मदरसे में डाल दो, चाहे अमेरिका के कांग्रेस में खड़ा कर दो, एक ही जुबान बोलेंगे, एक ही जुबान बोलेंगे।
हम्म।
ऐसे एक और महानुभाव हैं रशद हुसैन, ये जो है ambassador at large for international religious freedom. उन्होंने कह दिया religious freedom includes the ability to to choose one's religious attire. अपने मन से हम कपड़े पहने, ये हमारा फ्रीडम है, रिलीजियस फ्रीडम है। The Indian state of Karnataka should not determine permissibility of religious clothing. Hijab ban in schools violate religious freedom and stigmatize and marginalize women and girls. भाई आप अपना देखो, अमेरिका में हिजाब लगाओ सब जगह, बोलो भाई मुस्लिम महिलाएं जो है वो बीचेस पे जाएं, वॉलीबॉल खेलें, बास्केटबॉल खेलें, हिजाब पहन के खेलें। सारा ज्ञान हिंदुस्तान के लिए, अपने आप ही तो कुछ बताओ। तो ये इस तरह के और बहुत सारे इस तरह से हैं, senator Eddie Markey, congressman Andy Levin, Jamie Raskin, Jim McGovern, ये सारे, मैंने कहा ये पैसे दो, लॉबी क्रिएट करो और ये जो है वहां पार्लियामेंट के अंदर बवाल मचाएंगे।
हम्म।
अब, अब इन बेवकूफों को यह भी नहीं मालूम
हम्म।
कि हिंदुस्तान का स्ट्रक्चर क्या है।
जी।
माइनॉरिटीज के साथ अत्याचार हो रहा है तो मोदी गवर्नमेंट को आप किस हिसाब से जिम्मेदार बताएंगे? हिंदुस्तान में लॉ एंड ऑर्डर किसके पास है? केंद्र सरकार के पास है या स्टेट के पास है? स्टेट गवर्नमेंट का काम है। तो इस तरह का प्रिजन में वो जो विदेश मंत्री ने कहा कि प्रिजन के अंदर में भी होता है, भाई प्रिजन तो स्टेट गवर्नमेंट्स के पास होती है।
जी।
तो होता क्या है कि आपने एक झूठे रिपोर्ट्स के आधार पे, अब बताइए मुसलमान यहाँ पे हिंदुस्तान में मेजोरिटी हिंदू जा रहा होता है पीसफुल अपना राम भजन करते हुए, हैं, रामनवमी में जुलूस निकालता है और मस्जिद से पत्थर मारने लगता है, वो सताए हुए हैं मुसलमान।
हम्म।
भाई अमेरिका में कोई क्रिश्चियन रिलीजियस रैली हो रही हो, दस मुसलमान पत्थर मारना चालू कर देंगे, क्या होगा? वहां से तो गोली चला के भून के मार दिया जाएगा, क्वेश्चन बाद में पूछा जाएगा, तुरंत हल्ला कर देंगे भाई ये टेररिस्ट अटैक है। तो ये तो वस्तु स्थिति है।
जी।
तो इनको लगा, तो होता क्या है कि ये बयान जो है सरकार की तरफ से अपने इंटरनल डोमेस्टिक पॉलिटिक्स जो इनका है, डेमोक्रेटिक पार्टी के अंदर का जो स्ट्रक्चर है, उसके तहत ये उनकी मजबूरी है कि इस तरह की बात को उठा दें।
जी। हम्म। जी।
इस तरह की चीजें रिपब्लिकन पार्टी जब सरकार में आती है तब नहीं उठती। क्यों नहीं उठती वो?
हम्म।
क्योंकि वो ये जो ह्यूमन राइट्स लॉबी हुआ, ये फिर ये जो डेमोक्रेटिक इंडेक्स वाला लॉबी हुआ, माइनॉरिटी राइट्स वाला, रिलीजियस फ्रीडम वाले lobbies जो हैं, वो वहां पे कोई रोल नहीं होता है उनका, इसलिए वो सवाल नहीं उठता। लेकिन ओबामा जब हिंदुस्तान आता है डेमोक्रेटिक पार्टी का, तो वो बोल देता है। क्यों? उसकी ये मजबूरी है कि अपने डोमेस्टिक जो वोटर है उसको कैटर करने के लिए।
जी।
मुस्लिम वोट चाहिए, वहां भी मुसलमान है, तो मुस्लिम वोट है तो मुस्लिम वोट के लिए आपको उठाना पड़ेगा।
जी।
लेकिन इनको लगा कि हर बार बोल करके ये लोग निकल आते हैं, कोई कुछ नहीं बोलता। ओबामा भी बोल के निकल गए, तो उसमें तो नई नई सरकार बनी थी मोदी की, उतना जो है लाठी में जो है वो तेल नहीं लगाया गया था। अब तो मामला अलग है, उन्होंने कहा और सरपट जवाब दे दिया गया सीधा कि आप अपने हद में रहिए, हमें क्या करना है वो आप मत सिखाइए।
जी।
अगर आपके यहां आपकी, आपको ये सब सवाल करना है, आपके डोमेस्टिक ऑडियंस को कैटर करना है, आप करें, लेकिन आप अगर हिंदुस्तान के बारे में कोई राय रखेंगे तो हिंदुस्तान को भी यह हक है कि आपके इंटरनल पॉलिटिक्स वहां पे चल रहे जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो रहे हैं उस पे भी हम नज़र रखें और उस पे भी हम कमेंट्री करें। तो ये हुआ है और ये पूरी दुनिया में ये बात गई है
जी।
कि देखो India वाले अब कोई लाग लपेट नहीं जानते। और जो इमरान खान पिछले एक महीने से कह रहे हैं कि भाई मोदी को कोई झुका के दिखा दे, इन्होंने प्रूव कर दिया कि चलो भाई, कि अगर हमें आप if you want to put us down तो हम भी छोड़ेंगे नहीं। तो ये पूरी कहानी हुई है, ये है पूरा असली मसला।
जी, बहुत अच्छे से आपने इसकी लॉबी को समझाया, लेकिन एक तरफ रूस यूक्रेन युद्ध चल रहा है, पाकिस्तान की भी हालत खराब है, इस बीच Jaishankar का ये बयान कितना इम्पैक्ट डालेगा विदेश नीति को लेकर?
देखिए, ये कोई इंपैक्ट नहीं है। ये जो हमारे विदेश मंत्री है ना, अरे ये बहुत बड़े, उसको कह सकते हैं कि most experience person in world politics, इनके जैसा डिप्लोमेट अभी दुनिया में कोई नहीं है।
जी।
मैं बस एक जगह मैं लिख के लाया कि वो कौन-कौन सा लैंग्वेज बोल सकते हैं।
जी।
ये रशियन भी बोल सकते हैं, ये इंग्लिश भी बोल सकते हैं, ये जापानीज भी बोल सकते हैं, ये हंगेरियन भी बोल सकते हैं, ये चाइनीज भी बोल सकते हैं, ये कोरियन भी बोल सकते। आप ये देखिए, और ये तो, तो आईएफएस ऑफिसर थे,
जी।
और ये जो अमेरिका के साथ जो तमाम बड़ी-बड़ी डीलें हुई हैं उसके वो विटनेस नहीं, उसके वो हिस्सा रहे हैं। ही नोज कि हिंदू, ये जो अमेरिका का सिस्टम जो है वो कैसे वर्क करता है।
जी।
और इसलिए अब आप देखिए, हमने ओपनली एक पोजीशन लिया कि हम लोग न्यूट्रल रहेंगे। अमेरिका पूरी दुनिया पे धौंस जमाता रहा, पूरा धौंस जमाता रहा कि भाई हमारे साथ जो है वो हमारे साथ है, अदरवाइज जो रूस के साथ है उसके साथ जो है हम नहीं है।
लेकिन फिर भी टू प्लस टू मीटिंग हो रही है, उसमें तमाम तरह की डील्स हुई, आर्म्स की भी डील हुई, सब चीज हुआ।
जी। हम्म।
फिर क्वाड की भी मीटिंग हुई चीन को घेरने के लिए, और उस क्वाड की मीटिंग में जहां ऑस्ट्रेलिया, जापान, अमेरिका और India है, अमेरिका के सामने हिंदुस्तान ने कहा कि ये जो यूक्रेन और रूस का जो मसला है ये क्वाड के जुरिडिक्शंस के बाहर का है, इसलिए we will not be discussing Russian and Ukrainian war. तो जब आप असर्ट करते हैं वो क्यों करते हैं? मैं बार बार इस बात को कहता हूं कि पहली बार हिंदुस्तान में एक ऐसी सरकार आई है जो हिंदुस्तान के पोटेंशियल के मुताबिक वो दुनिया से डील कर रही है। आप होंगे फन्ने खां अपने घर में, आपको देश चलाने के लिए पैसा चाहिए, उसके लिए बिजनेस करना होता है। आप प्रोड्यूस करेंगे, बेचेंगे तो कहीं कहां बिकेगा? दुनिया का सबसे बड़ा मिडिल क्लास मार्केट हम हैं। चाहे फ्रिज हो, चाहे वो टीवी हो, चाहे कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो, फोन हो, you name anything, Hindustan खरीदेगा नहीं तो सामान बना करके क्या अपने घर में रखोगे, गोदाम में? और यही जो हमारी बाइंग कैपेसिटी है, जो हिंदुस्तान का मिडिल क्लास है, वो हिंदुस्तान की सरकार को वो ताकत देता है कि वो अमेरिका से आंख में आंख डालकर बात कर सके। पहले की सरकारें हिंदुस्तान की ताकत को समझने में गलतियां की, मोदी सरकार ने इस ताकत को समझा है, इसलिए चीन को भी खरी खरी और अमेरिका को भी खरी खरी, कोई नहीं बचेगा। हिंदुस्तान एक इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी पे काम करेगा और बाकी जो आपका अनर्गल अपना डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है उसके लिए अगर आप कोई बातचीत करते भी हैं, इट इज़ योर प्रॉब्लम. इससे कोई अमेरिका और India इसके बीच रिश्ते में कोई फर्क नहीं आने वाला। जिस तरीके से यूक्रेन के मसले में India और रूस के बीच कोई रिश्ते में फर्क नहीं आया, एस फोर हंड्रेड की डिलीवरी ऑन टाइम मिलेगी और यही पुतिन ने प्रधानमंत्री मोदी से कहा है। ये हिंदुस्तान की ताकत है जो दुनिया अब पहचान रही है।
जी बिल्कुल, और ऐसे में कह सकते हैं कि भारत को एक ऐसे ही विदेश मंत्री की जरूरत थी।
बिल्कुल, धन्यवाद।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो Jaishankar के बयान से साफ है कि भारत अब दो टूक बातें कर रहा है। Jaishankar ने बयान देकर साफ कर दिया है कि भारत पश्चिमी देशों के दबाव में कोई फैसला नहीं करेगा। ऐसे ही भारत ने रूस का नाम लिए बगैर यूक्रेन के बूचा में हुए नरसंहार के आरोपों पर भी चिंता जताई और निष्पक्ष जांच की मांग कर डाली। Jaishankar के इस बयान और भारत की विदेश नीति पर रुख साफ को लेकर आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। आज के हमारे खास शो में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।